नमस्कार, क्या आप मेरी आवाज़ सुन के ये बता सकते हैं कि मेरी उम्र क्या है, मेरा कद क्या है, मेरा रंग या रूप कैसा है? क्या आप ये बता सकते हैं कि मैं हिंदू, मुस्लिम, सिख या ईसाई हूँ? या फिर आप मेरा व्यवसाय बता सकते हैं, क्या मैं टीचर, डॉक्टर या इंजीनियर हूँ? नहीं ना। ये सवाल मैं आपसे इसलिए कर रही हूँ क्योंकि ये थी आम आदमी पार्टी, जिसमें इनमें से कोई भी चीज़ महत्वपूर्ण नहीं थी, केवल एक ही चीज़ महत्वपूर्ण थी और वो था मुद्दे, देश को खोखला करने वाले मुद्दे। और हम सब साथ में आए थे उन मुद्दों पे एकजुट होके काम करने के लिए। जब देश करप्शन से लाचार था और कुछ कर नहीं पा रहा था, तब आम आदमी पार्टी बनी थी कि वो उन लोगों के साथ में मिलके काम करेगी, for the people, by the people, of the people बन के दिखाएगी, क्योंकि दूसरी पार्टियां ये नहीं कर रही थी। क्या आपको लगता है कि आज आम आदमी पार्टी वही पार्टी है जिसने ये सब बातें कही थी? मुझे नहीं लगता है। मुझे लगता है कि हम किसी और पार्टी के जैसे बन के रह गए हैं। खासकर हमने जब देखा 26 फरवरी से आज तक जो कुछ भी हुआ, आज यहाँ पे जो भी व्यक्ति, चाहे वो वॉलंटियर हो चाहे लीडर हो, वो एक चीज़ अगर गलत कहता है तो उसका मतलब ये है कि वो पार्टी के खिलाफ है। क्या हमने आज के लिए ये काम किया था? नहीं। मेरी आपसे अपील है कि हम सारी छोटी-मोटी बातें छोड़ के इस बात पे चिंतन और मंथन करें कि कैसे इस पार्टी की आत्मा को बचाया जा सकता है, कैसे हम सब मिल के ये सुनिश्चित कर सकते हैं कि आज नहीं परंतु सालों साल तक एक ऐसा सिस्टम डेवलप हो जो किसी व्यक्ति के लिए काम ना करे पर मुद्दों के ऊपर काम कर सके, जो किसी भी व्यक्ति के अधीन ना हो, जो नियम कानून और प्रिंसिपल्स के अधीन हो। वो प्रिंसिपल्स जिसके लिए मैं आई थी यहाँ पे, पारदर्शिता, अकाउंटेबिलिटी और लोगों के लिए काम करने के लिए। धन्यवाद। जय हिंद।